नमस्कार, welcome to my channel soul healer Ankita Agarwal. क्या आपने कभी सोचा है कि जो इंसान जैसा है वो वैसा क्यों है? आप जैसे हैं वैसे आप क्यों हैं? पहले दूसरों के बारे में समझते हैं, तो जैसा दूसरे लोगों का होगा वैसा ही आपका अपना होगा। आपने सुना होगा और अक्सर हम खुद भी इस तरह की लाइंस या इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं किसी के लिए भी कि उसको तो समझ ही नहीं आता है कुछ भी, वो तो ऐसा ही है, वो ऐसा क्यों है, उसको ये ज़रा सी बात भी समझ में नहीं आती है, कितनी बार भी समझा लो, या वो बहुत अजीब है। अजीब वर्ड हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, वो बहुत अजीब है, वो तो बेवकूफ़ है, उसके पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा, या वो ऐसा है, या वो गुस्से वाला ही है, वो तो हमेशा गुस्से वाला ही रहेगा, या अगर कोई ड्रिंक करता है तो वो कभी नहीं सुधर सकता। तो इस तरह के जो लोग होते हैं वो सच में ऐसे क्यों होते हैं? क्या कारण होते होंगे जो वो इस तरह के बन गए हैं? और जब उन्हें लोग ऐसा कहते हैं या उनके बारे में कुछ लोग ऐसा कहते हैं तो भी वो क्यों नहीं सुधर पाते हैं? क्या कारण है ऐसा? कोई भी व्यक्ति जैसा होता है, जैसा बोलता है, जैसा समझता है, जैसा चलता है, जैसा दिखता है, वो पूरा उसकी Personality में आता है। और ये Personality कैसे बनती है? सबसे पहले तो जब बच्चा जन्म लेता है तो उस समय उसकी माँ की स्थिति कैसी है, उसके जन्म होने में उसको, बच्चे को कितना कष्ट हो रहा है, और जन्म लेने के बाद उस बच्चे का welcome किस तरह से करता है, ये उसकी Personality डिसाइड करता है। अगर जन्म होते ही वो घबरा जाता है तो वो बच्चा 98% पूरी लाइफ डरा हुआ सा, सहमा हुआ सा रहेगा। 2% केसेस में अपने ऊपर काम करके वो चीज़ें ठीक भी हो सकती हैं, लेकिन 98% केसेस में वो बच्चे डरे हुए से, सहमे हुए से रहते हैं। फिर जब बच्चा बड़ा होता है तो उसके परिवार में जिस तरह के हालात होते हैं, जैसी कंडीशंस होती हैं, जैसे उसके घर वालों के आपस के संबंध होते हैं, रिश्ते जैसे होते हैं, वो उसकी Personality का निर्माण करते हैं, वो उसकी Personality बनाते हैं। अगर घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, कलह कलेश होते हैं, तो उसका प्रभाव बच्चे पर पड़ता है। अगर बच्चे के खुद के साथ किसी तरह की कोई ऐसी घटना हुई है जो कि नहीं होनी चाहिए, उसका भी प्रभाव बच्चे की Personality पर पड़ता है, जो कि सारी ज़िंदगी वो कैरी कर सकता है। कई बार कोई इंसान बच्चे के साथ बहुत ख़राब व्यवहार करता है, गुस्सा करके डांट देता है, या अगर गुस्सा करने से बच्चा सहम जाता है एक बार या हर बार ही ऐसा होता है, तो उस बच्चे के अंदर Personality में इश्यूज़ ज़रूर आ जाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि ऐसा बच्चा डरपोक बने, वो वायलेंट हो सकता है। फिर स्कूल में अगर उसके साथ ख़राब व्यवहार होता है, पार्शियलिटी होती है, तो उसका भी बच्चे के मन पर प्रभाव पड़ता है और जो कि उसकी Personality में दिखाई देने लग जाता है। ज़्यादातर पेरेंट्स जो होते हैं बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं, समझते नहीं हैं बच्चों को, तो बच्चे की Personality में डिस्टर्बेंसेस आ जाते हैं, इश्यूज आ जाते हैं। कई बार बड़े होकर कॉलेज में अगर दोस्त या और कोई बच्चे बुली करते हैं, उसका भी इफ़ेक्ट Personality पर पड़ता है और Personality में इश्यूज आ जाते हैं। अगर बच्चे ने अपने पेरेंट्स के बीच में लड़ाई झगड़े देखे हैं, बहुत ख़राब रिश्ते देखे हैं, तो बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं कि उसकी अपनी मैरिड लाइफ भी ख़राब रहेगी। अगर वो किसी से प्यार करेगा, अगर वो किसी के साथ लिव इन में है या अगर वो किसी के साथ रिलेशनशिप में है, तो बहुत जल्दी जल्दी उसके रिलेशनशिप्स में लड़ाई झगड़े होने लगेंगे, अंडरस्टैंडिंग इश्यूज आने लग जाएंगे। तो ये उसकी Personality में इशू जो आया है वो पहले का है, घटना पहले हुई है, देखा उसने बहुत पहले है, लेकिन उसकी Personality में जो एनर्जी आ गई है, उसका सबकॉन्शियस माइंड उसको चैन से जीने नहीं देता है। तो उसके जीवन के जो अनुभव होते हैं, जो एक्सपीरियंसेस हैं लाइफ के, जैसे जैसे वो और एक्सप्लोर करता है और लोगों को समझता है, तो जिस तरह के लोग उसके जीवन में आते हैं, जिस तरह से उसके साथ जैसा जैसा होता रहता है, वैसे वैसा वो अपनी थिंकिंग प्रोसेस को, अपने बिलीफ सिस्टम्स बनाता जाता है और वैसी वैसी उसकी Personality होती जाती है। फिर जब वो हमसे मिलता है तो हमें ऐसा लगता है कि वो इंसान बहुत ही अजीब है, जबकि उसके अजीब होने में बहुत सारे फैक्टर्स काम कर रहे हैं। जीन्स भी एक फैक्टर है।
जैसे अगर किसी के पेरेंट्स में से कोई एक गुस्सा करता है तो बच्चे के अंदर भी आ जाता है, तो हम इसको कहते हैं कि अरे उसके तो पिताजी भी बहुत गुस्सा करते थे, इसीलिए ये भी ऐसा ही गुस्सा करता है। जीन्स भी एक फैक्टर है, फ्रेंड सर्कल भी एक फैक्टर है, लाइफ के एक्सपीरियंसेस भी एक फैक्टर है, लाइफ के चैलेंजेस भी एक फैक्टर हैं, चाइल्डहुड ट्रॉमा या चाइल्डहुड की कोई भी इंसिडेंट वो भी एक फैक्टर है। पूरा का पूरा चाइल्डहुड ही अगर ख़राब हो तो वो भी एक फैक्टर है जो Personality को बिल्डअप करता है। जन्म लेने के टाइम की परिस्थितियाँ वो भी एक फैक्टर है। इसके अलावा भी जिस तरह के प्लैनेट्स उसके बर्थ चार्ट में बैठे होंगे वो भी एक फैक्टर है, वो भी इफेक्ट डालेंगे। जिस तरह की उसकी प्रीवियस लाइफ होगी, इस जन्म से पहले की जो लाइफ होगी, उस लाइफ में से भी वो कुछ कैरी करके लेकर आ सकता है, वो भी एक फैक्टर है। कई बार आपने देखा होगा कि पेरेंट्स बड़े अलग होते हैं और बच्चे बिल्कुल ही अलग होते हैं उनसे, तो उसका रीज़न ही यही है कि वो अपने कुछ संस्कार, कुछ पर्सनालिटीज़ वो पास्ट लाइफ से कैरी करके लेकर आ रहे हैं। इनके अलावा अपनी भी फ्री विल या फ्री चॉइसेस होती हैं। हर परिस्थिति में हमारे पास एक चॉइस होती है। जो परिस्थितियाँ हैं उनमें भी ठीक करने की गुंजाइश हमेशा होती है। चाहे कितनी भी ख़राब से ख़राब सिचुएशन हो, उसमें भी ठीक करने की, थोड़ा बेटर करने की गुंजाइश हमेशा ही रहती है। उसमें अगर हम खुद को इम्प्रूव कर लेते हैं या कोई भी पर्सन खुद को इम्प्रूव कर लेता है तो वो अपनी फ्री चॉइस से Personality को ठीक कर लेता है या Personality के कुछ हिस्सों को ठीक कर लेता है। और अगर ऐसा नहीं करता है तो जैसी उसकी Personality है उसको वो और ज़्यादा स्ट्रांग बना लेता है। तो मैं बहुत ज़्यादा दूर जाने के लिए नहीं कह रही हूँ। अगर हमारे आसपास जो लोग हैं, हमसे जुड़े हुए जो रिश्ते हैं, जो हमारे दिल से कनेक्टेड हैं, अगर हम उनको इस तरह से अंडरस्टैंड करें कि इनकी जैसी Personality है उसके पीछे कई कारण हैं, कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, तो उनको हम एक्सेप्ट कर पाएंगे। तो अगर एक लाइन में कहा जाए तो किसी की कोई गलती नहीं है। उसका जन्म जैसा हुआ इसमें भी उसकी तो कोई गलती नहीं है। अगर उसके बचपन में उसके साथ कुछ गलत हुआ है या कुछ भी ऐसे कोई हादसा या कुछ घटना हुई है तो इसमें भी उसकी कोई गलती नहीं है। अगर उसके पेरेंट्स में झगड़ा होता है या सेपरेशन है तो इसमें भी उसकी कोई गलती नहीं है। लेकिन धीरे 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 करके उसकी Personality बिल्डअप होती जा रही है। लाइफ में जो चैलेंजेस आए उसमें भी उसकी कोई गलती नहीं है। जैसे जैसे लोग मिलते गए उसमें भी उसकी कोई गलती नहीं है, लेकिन Personality बन गई। फिर जैसे स्कूल में एक्सपीरियंसेस हुए, जैसी पढ़ाई उसने पढ़ी, उसमें भी कोई गलती नहीं है। तो अगर इस तरह से हम देखें तो हमें हर किसी की Personality के पीछे किसी की कोई गलती होना नहीं दिखाई देगा। और ये जो पर्सनालिटीज़ हैं, जैसे औरों में हैं, ऐसे ही आपके अंदर भी हो सकती हैं। आप जैसे हैं उसके पीछे भी आपका बचपन काम करता है, आपके अपने अनुभव हैं। अगर वैसे ही अनुभव किसी और के साथ होते तो वो भी आप जैसा होता। अगर आपके अनुभव थोड़े अलग होते, आपकी लाइफ जैसी थी वैसी ना होकर कुछ और होती, तो आपकी Personality भी ऑटोमेटिकली कुछ और होती। तो किसी की भी कोई गलती नहीं है। और ये सब जो पर्सनालिटीज़ होती हैं ना, ये थेरेपी से ठीक भी हो जाती हैं। अगर कोई अपने अंदर की किसी आदत को ठीक करना चाहता है तो वो थेरेपी से बहुत आसानी से ठीक हो जाती हैं। अब जैसे अगर कोई झूठ बोलता है तो ये भी तो एक Personality का पार्ट है ना। तो इसके पीछे भी कई बार हमने थेरेपी में देखा है कि बचपन में किसी बात पर सच बोलने पर उसकी डांट पड़ी बच्चे की, बहुत ज़्यादा डांट लगा दी उसके पिताजी ने और पिटाई भी कर दी। तो बच्चे ने एक बिलीफ सिस्टम बना लिया कि क्योंकि मैंने सच बोला इसलिए ऐसा हुआ। उसके बाद से वो झूठ बोलने लग गया, झूठ बोलने लग गया तो वो बचने लग गया और उसकी उस दिन ये Personality बन गई, जो कि पता ही नहीं चला, बड़े होते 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 ये उसकी आदत में ही आ गया। आपने देखा होगा कि कुछ लोग हमेशा झूठ ही बोलते रहते हैं, बात बात पर झूठ बोलते हैं, है ना। अगर उनको भी अंडरस्टैंड किया जाए तो इसमें उनकी भी कोई गलती नहीं है, ना उनके साथ वो घटना हुई होती और ना ही वो आज ऐसे होते। तो हर चीज़ के पीछे कारण होते हैं। हमें क्या करना चाहिए, हमें किसी के ऊपर भी उंगली उठाने से पहले या किसी को ब्लेम करने से पहले चीज़ों को समझना चाहिए, ठीक है। दूसरा, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनसे बात करने में थोड़ा केयरफुल रहिए। कुछ इस तरह की बात नहीं कीजिए जिससे कि वो बड़े होकर Personality डिसऑर्डर के शिकार बन जाएं और उनका जीवन मुश्किल हो जाए। इसके अलावा भी और भी फैक्टर्स होते हैं, कल्चर होती है, समाज है, और कुछ पर्सनालिटीज़ हम अपनी फ्री will say, free choice से बिल्डअप करते हैं। जैसे हमारे अपने इंटरेस्ट्स होते हैं, हॉबीज़ होती हैं, वो भी हमारी Personality बनाती हैं। कई लोग जो बहुत ज़्यादा म्यूज़िक सुनते हैं तो वो ज़्यादातर फ़न लविंग से होते हैं। तो आपके अंदर भी, आपकी भी जो Personality है उसके पीछे भी अगर आप देखें कभी तो आपको समझ आएगा कि ऐसा होने के पीछे भी कोई एक कारण जुड़ा हुआ है। जब इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेंगे, चाहे वो अपने लिए हो चाहे वो दूसरों के लिए हो, तो आप उस चीज़ को ठीक भी कर सकते हैं। एक एनर्जी है, बस उस एनर्जी को रिलीज़ कर दीजिए, एक्सेप्ट करके रिलीज़ कर दीजिए और उसके बाद रोज़ की अटेंशन देनी है आपको। जब ऐसा करेंगे तो Personality को ठीक करना या चेंज करना कहना ज़्यादा ठीक रहेगा, वो इजी हो जाता है। जैसे वो एक झूठ बोलने का एग्जाम्पल तो मैंने बताया ही आपको, ऐसे ही और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं और भी इंसिडेंट्स हो सकते हैं जिनको आप फाइंड आउट करके और उस चीज़ को हमेशा के लिए छोड़ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है। इस तरह की और भी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। Thank you for watching.